Hello everyone, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक। हम लोगों की यहां पर class 11th NCERT geography की किताब भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत चल रही है। आज आपका इसी क्रम में अध्याय 15वां है। यहाँ पर हम लोग पृथ्वी पर जीवन अध्याय को पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं हमें क्या क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। आज के अध्याय में हम लोग जैवमंडल में रहने वाले सभी जीवित जीवधारियों के बारे में पढ़ेंगे। जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे, यहाँ पर एक तरफ लिथोस्फीयर यानी कि स्थलमंडल है, दूसरी तरफ यहाँ पर हाइड्रोस्फीयर यानी कि जलमंडल है, ऊपर जो है एटमॉस्फेयर यानी कि वायुमंडल है, और इन तीनों के बीच में जो मंडल पाया जाता है उसको बायोस्फीयर या फिर जैवमंडल कहा जाता है। देखिए, जैवमंडल के जो जीवधारी हैं ये स्थलमंडल पर, जलमंडल में और वायुमंडल में भी पाए जाते हैं। तो पृथ्वी पर रहने वाले सभी जीवधारी जो मिलकर जैवमंडल बनाते हैं, ये पर्यावरण के दूसरे मंडलों के साथ पारस्परिक क्रिया करते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे कि जो जैवमंडल के जीवधारी हैं ये दूसरे मंडलों के साथ भी क्रिया कर रहे हैं। इनकी क्रिया स्थलमंडल के साथ भी हो रही है, जलमंडल के साथ भी हो रही है और वायुमंडल के साथ भी हो रही है। जैवमंडल में सभी पौधों, जंतुओं, प्राणियों, देखिए प्राणियों में सूक्ष्म जीव भी शामिल हैं और उनके चारों तरफ के पर्यावरण के पारस्परिक अंतर संबंध से ये बना है। अधिकतर जीव जो हैं स्थलमंडल पर ही मिलते हैं, परंतु कुछ जो जीव हैं वो आपके जलमंडल में और वायुमंडल में भी पाए जाते हैं। देखिए वायुमंडल में जो सूक्ष्म जीव हैं, बैक्टीरिया इत्यादि हैं, ये वायुमंडल में मिलते हैं। जैवमंडल और इसके जो घटक हैं ये पर्यावरण के प्राकृतिक घटकों जैसे कि भूमि, जल, मिट्टी के साथ पारस्परिक क्रिया ये करते हैं। कहने का मतलब ये कि जैवमंडल और जो इसके घटक हैं ये पर्यावरण के जो प्राकृतिक घटक हैं जिनमें कि भूमि, जल और मिट्टी आ जाती है, तो इनसे इनकी पारस्परिक क्रिया भी होती है। इसके अलावा ये जैवमंडल के जो घटक हैं ये वायुमंडल के तत्वों से भी क्रिया करते हैं, जैसे कि तापमान, वर्षा, आर्द्रता और सूर्य के प्रकाश से भी इनकी प्रतिक्रिया होती है, इनसे भी प्रभावित होते हैं। अब देखिए यहाँ पर है पारिस्थितिकी यानी इकोलॉजी। तो सबसे पहले यहाँ पर इकोलॉजी का मतलब समझाया गया है। देखिए इकोलॉजी शब्द जो है ये ग्रीक भाषा के दो शब्दों से मिलकर बना है। अगर इसको तोड़कर पढ़ें तो यहाँ पर आएगा पहले ओइकोस और दूसरा है लॉजी। तो देखिए ओइकोस का शाब्दिक अर्थ होता है घर और लॉजी का अर्थ होता है विज्ञान या अध्ययन से है, यानी कहने का मतलब ये घर का अध्ययन, इस तरह से इसका अर्थ निकलता है। सबसे पहली बार इस शब्द का प्रयोग जो है जर्मन प्राणीशास्त्री हैं जिनका नाम है अर्नेस्ट हैक्कल, तो इन्होंने अठारह सौ उनहत्तर में इस शब्द का सबसे पहली बार इस्तेमाल किया था और अर्नेस्ट हैक्कल को पारिस्थितिकी या इकोलॉजी के ज्ञाता के रूप में या जनक के रूप में भी जाना जाता है। इसका अगर शाब्दिक अर्थ देखें तो शाब्दिक अर्थानुसार इकोलॉजी जो है ये पृथ्वी पर पौधों, मनुष्यों, जंतुओं और सूक्ष्म जीवाणुओं के घर के रूप में अध्ययन है जो एक दूसरे पर आश्रित होने की वजह से एक साथ रहते हैं। यानी इकोलॉजी में हम लोग क्या करते हैं, जो हमारे आसपास के जैवमंडल के जीवधारी हैं उन सभी के आवासों का अध्ययन करते हैं। एक मोटे तौर पर इसका अर्थ ये निकल कर आता है।
देखिए, जीवधारियों में सभी जैविक जीवधारी आ जाते हैं और अजैविक में भौतिक पर्यावरण आ जाता है। तो जीवधारियों और अजैविक घटकों के पारस्परिक संपर्क के अध्ययन को पारिस्थितिकी विज्ञान कहा जाता है। यानी कि सभी जीवित जीवधारी और जो अजैविक घटक यानी भौतिक पर्यावरण वगैरह है, इनके पारस्परिक अध्ययन को हम लोग पारिस्थितिकी विज्ञान कहते हैं। और पारिस्थितिकी के संदर्भ में आवास यानी कि जिसमें हमारे जीवधारी या जो जैविक जीव है वो निवास कर रहे हैं, उसमें आवास का अगर अर्थ है तो आवास क्या है? पर्यावरण के भौतिक और रासायनिक कारकों का योग है। यानी किसी भी जीवित जीव का जो आवास है उसमें भौतिक कारक भी है शामिल है और रासायनिक कारक भी शामिल है, तब उसका मिलकर आवास बनता है। अब देखिए यहाँ पर फिर पारितंत्र या फिर पारिस्थितिकी तंत्र के बारे में बताया गया है, इकोलॉजिकल सिस्टम के बारे में यहाँ बताया गया है। सबसे पहले जान लीजिए जो पारिस्थितिकी तंत्र शब्द है इसका सबसे पहली बार उपयोग जो है, प्रयोग जो है एजी टांसले के द्वारा 1935 में किया गया था। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, दोनों ही शब्द पूछे जाते हैं कि जो इकोलॉजी शब्द है इसका इस्तेमाल पहली बार किसने किया था। इकोलॉजी शब्द का सबसे पहली बार इस्तेमाल अर्नेस्ट हैकल ने किया था, अठारह सौ उनहत्तर में किया था। वहीं जो पारिस्थितिकी तंत्र शब्द है इसका सबसे पहली बार प्रयोग एजी टांसले के द्वारा 1935 में किया गया था। ये अक्सर PCS परीक्षा में या फिर एक दिवसीय परीक्षा में ये पूछा जाता है। तो यहाँ पर आप जानते हैं पारिस्थितिकी तंत्र होता क्या है। देखिए किसी विशेष क्षेत्र में किसी विशेष समूह के जीवधारियों का भूमि, जल अथवा वायु यानी कि जो अजैविक तत्व हैं तो उनसे ऐसा अंतर संबंध जिसमें कि ऊर्जा प्रवाह और पोषण श्रृंखलाएं स्पष्ट रूप से समायोजित हों, उसे पारितंत्र या फिर पारिस्थितिकी तंत्र कहते हैं। यानी कहने का मतलब यह है कि कोई विशेष क्षेत्र है और वहां पे जीवधारियों का कोई विशेष समूह है, तो उनका जो है जो अजैविक तत्व है या भौतिक तत्व उनके साथ जो अंतर संबंध हो रहा है उसमें ऊर्जा प्रवाह, ऊर्जा प्रवाह का मतलब उनके भोजन वगैरह का जो ऊर्जा प्रवाह है या फिर जो पोषण श्रृंखला है ये स्पष्ट हो, तो उसे जो, जो है पारितंत्र या फिर पारिस्थितिकी तंत्र कहा जाता है। देखिए हर जगह का अपना एक अलग पारिस्थितिकी तंत्र होता है और उसी के अनुसार उसमें जीव पाए जाते हैं। अब जैसा कि आप लोग जानते हैं, जैसे आपने देखा होगा कुछ जीव कुछ विशेष स्थानों पर पाए जाते हैं, अन्यत्र वो नहीं पाए जाते हैं। जैसे अगर हम बात करें अपने मानवों की बात करें तो जैसे हम लोग नॉर्थ इंडिया में रहते हैं, नॉर्थ इंडिया के गंगा का जो मैदान है उसमें हम अधिकांश लोग उसमें से रहते हैं, ठीक है। अब कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो साउथ इंडिया में कोस्टल इलाकों में रहते होंगे, कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो लद्दाख में या फिर जो पहाड़ी इलाके हैं उनमें रहते होंगे। तो अगर हम लोग अचानक से पहाड़ी इलाकों में पहुंच जाएं तो हमें वहां पर अपने आप को एडजस्ट करने में काफी ज्यादा दिक्कत होगी, जबकि जो पहाड़ी इलाकों के लोग हैं वो अपने आप को वहां पर उस माहौल में बचपन से एडजस्ट करते आ रहे हैं तो वो उसके अनुकूल हो चुके हैं। तो यहाँ पर वही चीज समझाई गई है कि विभिन्न प्रकार के पर्यावरण और विभिन्न परिस्थितियों में भिन्न प्रकार के पारितंत्र पाए जाते हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि विभिन्न प्रकार के पर्यावरण में और विभिन्न परिस्थितियों में अनेक प्रकार के पारितंत्र पाए जाते हैं, जहां पर अलग-अलग प्रकार के पौधे और जीव जंतु विकासक्रम द्वारा उस पर्यावरण के अभ्यस्त हो जाते हैं और इसे जो है पारिस्थितिकी अनुकूलन या फिर इकोलॉजिकल एडेप्टेशन कहते हैं। जैसे आपने देखा होगा ध्रुवीय इलाके जो हैं, ध्रुवीय जो पारितंत्र है, वहां पर आपको ध्रुवीय भालू देखने को मिलेंगे। ध्रुवीय भालू आपको उष्णकटिबंधीय वर्षावनों में देखने को नहीं मिलेंगे। वैसे ही उष्णकटिबंधीय वर्षावनों के जो जानवर हैं वो शीतोष्ण प्रदेशों में देखने को नहीं मिलेंगे। तो हर जगह का अपना एक पारितंत्र है और उस पारितंत्र के अभ्यस्त ये जीव और पेड़ पौधे हो जाते हैं, तो इसे पारिस्थितिकी अनुकूलन कहा जाता है।
अब आगे यहाँ पर पारितंत्र के प्रकार बताए गए हैं, टाइप्स ऑफ इकोसिस्टम्स। तो पारितंत्र जो है ये मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं। सबसे पहले है इसमें स्थलीय पारितंत्र। देखिए स्थलीय पारितंत्र को पुनः बायोम में डिवाइड किया गया है। बायोम क्या होता है? देखिए बायोम जो है ये जीवधारियों और पादपों के अंतर संबंधों से या पादपों को मिलाकर बायोम बनता है। और बायोम जो है ये भी एक पारिस्थितिकी तंत्र ही है, यानी विशेष परिस्थितियों में पादप और जंतुओं के अंतर संबंधों के कुल योग को बायोम कहा जाता है। यानी इसमें पादप और जंतु दोनों शामिल होते हैं तो उनको मिलाकर बनता है बायोम। ये भी पारिस्थितिकी तंत्र ही है। तो पृथ्वी पर जो है विभिन्न बायोम की जो सीमा का निर्धारण है ये जलवायु से और अपक्षय संबंधी तत्व ये इसका निर्धारण करते हैं। यानी मेनली जो बायोम की सीमा का निर्धारण होता है वो जलवायु से होता है, उसमें अपक्षय संबंधी तत्व भी शामिल होते हैं। इसमें वर्षा, तापमान, आर्द्रता, मिट्टी संबंधी अवयव ये भी शामिल होते हैं। तो संसार के कुछ प्रमुख पारितंत्र या बायोम्स के बारे में बताया गया है, जैसे वन, घास, घास क्षेत्र बायोम, मरुस्थल बायोम, टुंड्रा बायोम, तो ये कुछ बायोम हैं। इसके बाद है आपका जलीय पारितंत्र यानी एक्वेटिक इकोसिस्टम। देखिए एक्वेटिक इकोसिस्टम को समुद्री पारितंत्र और ताजे जल के पारितंत्र में डिवाइड किया जा सकता है। समुद्री पारितंत्र में जो आपके महासागर हैं या सागर हैं ये आ जाते हैं, ज्वारनदमुख आ जाते हैं। ज्वारनदमुख का अंतर मतलब आप जानते होंगे कि जब कोई नदी डेल्टा ना बनाकर सीधे समुद्र में गिरती है तो वो ज्वारनदमुख बनाती है। तो महासागर आ जाते हैं, ज्वारनदमुख आ जाते हैं, प्रवाल भित्ति आ जाती हैं यानी कोरल रीफ आ जाती हैं, कैल्शियम कार्बोनेट वाली जो संरचनाएं हैं वो आ जाती हैं, तो ये सब इसमें शामिल हैं। ताजे जल के पारितंत्र में झीलें, तालाब, सरिताएं, कक्ष और दलदल ये सब शामिल हैं। आगे यहाँ पर पारितंत्र की जो कार्यप्रणाली है और इसकी संरचना के बारे में बताया गया है। देखिए पारितंत्र की कार्यप्रणाली और संरचना जो है ये प्राणियों और पौधों की प्रजातियों के इतिहास, वितरण और उनकी संख्या को वर्णित करता है। संरचना की दृष्टि से अगर देखें तो संरचना की दृष्टि से सभी पारितंत्र में जैविक और अजैविक कारक विद्यमान होते हैं। जैविक कारकों में आप लोग जानते हैं पेड़ पौधे, जीव जंतु, बैक्टीरिया, सूक्ष्म जीव ये सब आ जाते हैं। अजैविक कारकों में भौतिक कारक शामिल हैं। तो अजैविक या फिर भौतिक कारकों में बताया गया है इसमें तापमान, वर्षा, सूर्य का प्रकाश, आर्द्रता, मृदा की स्थिति या वह अजैविक या अकार्बनिक तत्व जैसे कि कार्बन डाइऑक्साइड है, जल है, नाइट्रोजन है, कैल्शियम, फास्फोरस, पोटेशियम, ये सब सम्मिलित होते हैं। वहीं जैविक कारकों में उत्पादक, देखिए उत्पादकों में सभी हरे पौधे आ जाते हैं, उपभोक्ताओं में प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक उपभोक्ता शामिल होते हैं और एंड में अपघटक आ जाते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे पारितंत्र की जो कार्यप्रणाली की संरचना है, यहाँ पर ऊपर से सौर ऊर्जा आ रही है, तो सौर ऊर्जा की उपस्थिति में जो हरित पादप हैं ये ये इनमें वृद्धि होती है, ये ग्रो करते हैं। तो ये किनका भोजन बनते हैं? ये प्राथमिक उपभोक्ताओं का भोजन बनते हैं, शाकाहारियों का भोजन बनते हैं। और शाकाहारियों को पुनः द्वितीय उपभोक्ता यानी मांसाहारी जंतु ग्रहण करते हैं और इन मांसाहारी जंतुओं को भी तृतीयक उपभोक्ता यानी शीर्ष स्तर के जो मांसाहारी हैं वो इन्हें ग्रहण करते हैं। और जब इनमें से कोई मर जाता है, जैसे हरित पादप मर गया या प्राथमिक उपभोक्ता मर गया, द्वितीयक उपभोक्ता मर गया या तृतीयक मर गया, तो इन सबको अपघटित करने का काम कौन करता है? ये अपघटक करते हैं।
तो यहाँ पर वही चीज बताई गई है कि उत्पादकों में सभी हरे पौधे सम्मिलित हैं जो प्रकाश संश्लेषण द्वारा अपना भोजन बनाते हैं, यानी सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में ये अपना भोजन बनाते हैं। प्रथम श्रेणी के उपभोक्ताओं में शाकाहारी जंतु आ जाते हैं, जैसे कि हिरण, बकरी, चूहे और सभी जो पौधों पर निर्भर रहने वाले जीव हैं ये इसमें शामिल हैं। द्वितीय श्रेणी के उपभोक्ताओं में सभी मांसाहारी आ जाते हैं, जैसे कि सांप है, बाघ है, शेर, ये सब आ जाते हैं। तृतीयक श्रेणी में कुछ मांसाहारी आ जाते हैं कि जो कि दूसरे मांसाहारियों पर निर्भर हैं। यानी कहने का मतलब यह है कि तृतीयक श्रेणी के मांसाहारी ऐसा नहीं है केवल ये मांसाहारियों को ही खाते हों, ये शाकाहारियों को भी खाते हैं, लेकिन हाँ ये मांसाहारियों को भी खा सकते हैं। तो तृतीयक श्रेणी में कुछ मांसाहारी जो दूसरे मांसाहारी जीवों पर निर्भर हैं और इन्हें चरम स्तर के मांसाहारी या टॉप कार्निवोरस कहा जाता है, जैसे कि बाज और नेवला, इन्हें टॉप कार्निवोरस कहा जाता है। अब आ जाते हैं अपघटक। देखिए अपघटक वो हैं जो कि मृत जीवों पर निर्भर हैं, जैसे कि कौवा और गिद्ध, ये मृत जीवों पर निर्भर हैं, ये मरे हुए जीव हैं उनका ये मांस खाते हैं, हालांकि नॉर्मल भी खा सकते हैं, लेकिन इन्हें अपघटक में इन्हें भी रखा गया है। और कुछ अन्य अपघटक हैं जैसे कि बैक्टीरिया हैं या अन्य जो सूक्ष्म जीवाणु हैं जो कि सड़े मृतकों को सड़े गले पदार्थों में अपघटित कर देते हैं, तो मृतकों को अपघटित करके उन्हें सरल पदार्थों में परिवर्तित करते हैं। अपघटक जो है मृत पदार्थों को कार्बनिक और अकार्बनिक अवयवों और मिट्टी की उर्वरता के लिए पोषक तत्वों में परिवर्तित कर देते हैं। अपघटक क्या करते हैं, जो मरे हुए पदार्थ हैं इनको तोड़ देते हैं, यानी इनको इनकी जो संरचना है तोड़कर इन्हें कार्बनिक और अकार्बनिक अवयवों में तोड़ देते हैं और इससे क्या होता है, मिट्टी की उर्वरता बढ़ती है, मिट्टी को पोषक तत्व प्रदान करते हैं। यहां पर देखिए बताया गया है कि पारितंत्र के जो जीवाणु हैं ये एक खाद्य श्रृंखला से परस्पर जुड़े हुए होते हैं। जैसा कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे, यहाँ पर हरे पेड़ पौधे हैं। हरे पेड़ पौधों को कौन खा रहा है? ग्रासहोपर खा, टिड्डा खा रहा है। टिड्डे को मेढक ने खा लिया, मेढक को जो है सांप ने खा लिया, और सांप को जो है सर्वोच्च स्तर के जो मांसाहारी हैं, टॉप कार्निवोरस है, बाज, उसने खा लिया। और जब बाज की मृत्यु हो जाती है तो अपघटक इसे अपघटित कर देते हैं। तो अपघटन के फलस्वरूप जो कार्बनिक और अकार्बनिक तत्व होते हैं अलग अलग हो जाते हैं और ये मिट्टी में मिलकर मृदा को पोषण प्रदान करते हैं, जिससे कि पौधों की वृद्धि होती है। तो यहाँ पर वही क्रम समझाया गया है कि पौधे पौधे को कीड़ा खा रहा है, कीड़े को मेढक ने खा लिया, मेढक को सांप ने खा लिया और सांप को बाज ने खा लिया। तो यहाँ पर एक पूरी एक फूड चेन बन जाती है। तो यह खाद्य क्रम और इस क्रम से एक स्तर से दूसरे स्तर पर ऊर्जा प्रवाही खाद्य श्रृंखला कहलाता है। खाद्य श्रृंखला की प्रक्रिया में एक स्तर से दूसरे स्तर पर ऊर्जा के रूपांतरण को ऊर्जा प्रवाह कहा जाता है। देखिए खाद्य श्रृंखला की जो प्रक्रिया है इसमें एक स्तर से दूसरे स्तर में क्या हो रहा है, ऊर्जा का प्रवाह हो रहा है, ऊर्जा का रूपांतरण हो रहा है। यानी कि पौधे को कीड़ा खा रहा है तो कीड़े में एनर्जी आ रही है, कीड़े को मेढक खा रहा है तो मेढक में ऊर्जा का प्रवाह हो रहा है, मेढक को सांप खा रहा है तो सांप में ऊर्जा का प्रवाह हो रहा है। तो ऐसे करके आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे खाद्य श्रृंखला की प्रक्रिया में यहाँ पर एक स्तर से दूसरे स्तर पर ऊर्जा का रूपांतरण हो रहा है और इसे ऊर्जा प्रवाह या फ्लो ऑफ एनर्जी कहा जाता है।
देखिए, सामान्यतः दो प्रकार की खाद्य श्रृंखलाएं पाई जाती हैं। पहली है यहाँ पर चराई खाद्य श्रृंखला, ये ग्रेजिंग फूड चैन। देखिए, ग्रेजिंग फूड चैन जो है ये पौधों से आरंभ होती है और ये मांसाहारी तक जाती है, जिसमें शाकाहारी जो है वो मध्यम स्तर पर होते हैं। और खाद्य श्रृंखला में तीन से यहाँ पर पांच स्तर होते हैं, यानी कहीं कहीं पर आपको तीन स्तर देखने को मिलेंगे तो कहीं कहीं पर पांच स्तर देखने को मिलेंगे। जैसे यहाँ पर पांच स्तर वाली एक खाद्य श्रृंखला दिखाई गई है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ग्रीन प्लांट है, फिर ग्रासोफर है, फिर फ्रॉग है, फिर यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर फ्रॉग को स्नेक खा रहा है, स्नेक को हॉक यानी कि जो बाज खा रहा है। तो यहाँ पर आप देखेंगे इस तरह की जो चराई खाद्य श्रृंखला होती है इनमें तीन से लेकर पांच स्तर विद्यमान होते हैं और हर स्तर पर ऊर्जा का ह्रास होता है। देखिए, यहाँ पर एक नियम है, आपने पढ़ा होगा लिंडेमान का दस प्रतिशत का नियम। अगर नहीं पढ़ा है तो आप जान लीजिए, लिंडेमान का दस प्रतिशत का नियम यह कहता है, जैसे मान लीजिए हरे पेड़ पौधे हैं, हरे पेड़ पौधों का सौ किलोग्राम यानी सौ केजी अगर हरे, हरे पेड़ पौधे हिरन ने खाए तो हिरन की बॉडी में दस किलोग्राम मांस बनेगा, हिरन की बॉडी में दस किलोग्राम मांस बनेगा। और जब एक हिरन को शेर या फिर चीता वगैरह खाता है तो इस दस किलोग्राम मांस का एक किलोग्राम मांस ही, यानी एक किलोग्राम जो उसका जो शरीर में मांस वगैरह बनेगा वो एक किलोग्राम बनेगा। तो ये दस प्रतिशत का रूल है, ये लिंडेमान का दस प्रतिशत का रूल है, यानी खाद्य श्रृंखला के हर स्तर पर ऊर्जा का ह्रास होता है। ऐसा नहीं है कि ऊर्जा बिल्कुल वैसी की वैसी जाए, तो हर स्तर पर यहाँ पर ऊर्जा का ह्रास हो रहा है। जैसे आप देख पा रहे होंगे कि प्राथमिक स्तर पर, यहाँ पर स्टार्टिंग वाले स्तर पर आप देख पा रहे हैं जो शाकाहारी जीव है जिसने कि सौ किलो हरे पेड़ पौधे खाए हैं उसके शरीर में मात्र दस किलोग्राम मांस बना। जब इस जीव को किसी शेर ने या किसी मांसाहारी ने खाया तो दस किलोग्राम का मात्र एक किलोग्राम उसके शरीर में पहुंचा। तो यहाँ पर हर, हर स्तर पर आप देख पा रहे हैं ऊर्जा का ह्रास हो रहा है। तो इसे लिंडेमान का दस प्रतिशत का नियम भी कहा जाता है। तो यहाँ पर वही चीज बताई गई है जिसमें श्वसन, उत्सर्जन और विघटन प्रक्रिया सम्मिलित होती है, इसी वजह से यहाँ पर हर स्तर पर ऊर्जा का ह्रास होता है। अगली है यहाँ पर अपरद खाद्य श्रृंखला। देखिए, यह चराई खाद्य श्रृंखला से प्राप्त मृत पदार्थों पर निर्भर होती है। यानी चराई खाद्य श्रृंखला में जो जीव मरते जाते हैं तो उनसे यह खाद्य श्रृंखला स्टार्ट होती है। इसमें कार्बनिक पदार्थ का अपघटन सम्मिलित है, यानी यहाँ पर जो अपर, जो आपके अपघटक हैं वो कार्बनिक पदार्थों को तोड़ देते हैं, तो यहाँ पर कार्बनिक पदार्थों का अपघटन इसमें शामिल होता है। अब देखिए आगे यहाँ पर बायोम के प्रकार बताए गए हैं, टाइप्स ऑफ बायोम्स। तो संसार के पांच प्रमुख बायोम यहाँ पर बताए गए हैं। वन बायोम है, मरुस्थलीय बायोम है, घासभूमि बायोम है, जलीय बायोम है और उच्च प्रदेशीय बायोम है। तो एक एक करके हम इनको टेबल में देख लेते हैं। यहां पर इस टेबल में संसार के प्रमुख बायोम के बारे में बताया गया है। तो सबसे पहले बात करते हैं वन बायोम की। देखिए वन बायोम के उपप्रकारों में उष्णकटिबंधीय वर्षा वन, शीतोष्णकटिबंधीय वन और बोरियल वन आ जाते हैं। उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों को पुनः भूमध्य रेखीय वन और पर्णपाती वनों में डिवाइड किया जाता है। जो आपके भूमध्य रेखीय वन है तो भूमध्य रेखीय वन आपके इक्वेटर लाइन से दस डिग्री उत्तर और दस डिग्री दक्षिण अक्षांश के बीच में पाए जाते हैं, जबकि जो पर्णपाती वन है ये दस डिग्री से लेकर पच्चीस डिग्री उत्तर और दक्षिण अक्षांश के बीच में पाए जाते हैं।
जो आपके भूमध्य रेखी वन है, इनके लिए तापमान 20 से लेकर 25 डिग्री सेल्सियस लगभग एक समान वितरण वाला होना चाहिए, जबकि जो आपके पर्णपाती वन है इनके लिए तापमान 25 से लेकर 30 डिग्री सेल्सियस और यहाँ पर वर्षा जो है वार्षिक औसत यहाँ पे वर्षा का कितना है 1000 मिलीमीटर या फिर 100 सेंटीमीटर के करीब यहाँ पे वर्षा होती है। जबकि जो भूमध्य रेखी प्रदेश है यहाँ पर जो वार्षिक वर्षा है वो 200 सेंटीमीटर या उससे अधिक होती है। देखिए यहाँ बताया गया है, यहाँ की मिट्टी के बारे में बताया गया है, जो आपके भूमध्य रेखी प्रदेश के वन है वहां की मिट्टी अम्लीय और उसमें पोषक तत्वों की कमी होती है, क्योंकि भूमध्य रेखी प्रदेशों में लगातार वर्षा होती है, पूरे साल वर्षा होती है, तो लगातार वर्षा होने की वजह से जो मृदा में स्थित जो पोषक तत्व होते हैं उनका निक्षालन हो जाता है, तो इसी वजह से यहाँ की मिट्टी अम्लीय हो जाती है और इनमें पोषक तत्वों की कमी होती है। जबकि जो पर्णपाती वनों के जो प्रदेश हैं वहां की मिट्टी जो है पोषक तत्वों से भरपूर होती है। यहाँ पर भूमध्य रेखी प्रदेशों के जो वन है वहां पर वनस्पति जात और प्राणी जात के बारे में बताया गया है कि यहाँ पर असंख्य वृक्षों के झुंड देखने को मिलते हैं, लंबे और घने वृक्ष होते हैं और यहाँ पर जो प्राणी विविधता है वो भी बहुत ज्यादा देखने को मिलती है। देखिए जो भूमध्य रेखी प्रदेशों के वन है वो उनके वृक्ष काफी ज्यादा लंबे होते हैं, सघन वितान वाले होते हैं, दिन के समय में भी इनके जंगलों में धरातल पर सूर्य का प्रकाश नहीं पहुंच पाता है। जबकि जो पर्णपाती वन है यहाँ के वृक्ष कम घने मध्यम ऊंचाई वाले वृक्ष होते हैं, अधिक प्रजातियों का एक साथ पाया जाना और यहाँ पर दोनों में कीट पतंगे, चमगादड़, पक्षी, स्तनधारी जंतुओं का यहाँ पाया जाना, ये सब यहाँ पर देखा जाता है। इसके बाद बात करते हैं शीतोष्ण कटिबंधीय वनों की। शीतोष्ण कटिबंधीय वन जो है ये पूर्वी उत्तरी अमेरिका में, उत्तर पूर्वी एशिया में, पश्चिमी और मध्य यूरोप में पाए जाते हैं। इनके लिए तापमान 20 से लेकर 30 डिग्री सेल्सियस और वर्षा जो है समान रूप से वितरित 750 से लेकर 1500 मिलीमीटर वर्षा की आवश्यकता होती है, यानी कि 75 से लेकर 150 सेंटीमीटर वर्षा के बीच में वन पनपते हैं। यहाँ पे बताया गया है कि यहाँ की जो मिट्टी है यानी शीतोष्ण कटिबंधीय वनों की जो मिट्टी है ये उपजाऊ होती है, अपघटक जीवों जैसे कि अपघटक जीवों में कूड़ा करकट पदार्थ आदि ये सब शामिल होते हैं, इनसे भरपूर होती है। इसके अलावा यहाँ पर यहाँ के जो वृक्ष जो हैं, यहाँ की वनस्पति या प्राणीजात के बारे में बताया गया है कि यहाँ पर मध्यम घने चौड़े पत्ते वाले वृक्ष होते हैं। पौधों की प्रजातियों में कम विविधता देखने को मिलती है, जैसे यहाँ पर ओक, बीच और मैपल आदि प्रजाति के पौधे ही देखने को मिलते हैं। यहाँ के जीव जंतुओं की बात करें तो यहाँ पर गिलहरी, खरगोश, पक्षी, काले भालू, पहाड़ी शेर, स्कंक आदि यहाँ पर जीव जंतु देखने को मिलते हैं। इसके बाद तीसरे नंबर पर है आपका बोरियल वन। देखिए बोरियल वन जो है ये यूरेशिया, उत्तर अमेरिका का जो उच्च अक्षांशीय भाग है, खास करके जो ठंडे इलाके हैं जैसे साइबेरिया का कुछ भाग है, अलास्का, कनाडा का जो उच्च अक्षांशीय भाग है या स्कैंडिनेवियन जो देश हैं वहां पर आपके बोरियल वन पाए जाते हैं। बोरियल वनों की खास बात यहाँ बताई गई है कि यहाँ पर छोटी आर्द्र ऋतु होती है और मध्यम रूप से गर्म ग्रीष्म ऋतु और लंबी शीत ऋतु यहाँ पर होती है। यानी कहने का मतलब यह कि यहाँ पर जो आर्द्र ऋतु है, वर्षा का जो सीजन है बहुत कम होता है, बहुत कम सीजन होता है। और यहाँ पर मध्यम रूप से गर्म ग्रीष्म ऋतु होती है। ग्रीष्म ऋतु बहुत ज्यादा लंबी नहीं होती है, बहुत छोटी होती है, जबकि यहाँ पर लंबी और वर्षा रहित शीत ऋतु होती है। मुख्यतः यहाँ बताया गया है कि हिमपात के रूप में 400 से लेकर 1000 मिलीमीटर यहाँ पर हिमपात होता है वर्षा के रूप में, यानी चार, 40 सेंटीमीटर से लेकर लगभग 100 सेंटीमीटर के बीच में यहाँ पर हिमपात होता है।
यहाँ के वनों की बात करें, देखिए यहाँ की मिट्टी की बात करें तो यहाँ की मिट्टी अम्लीय और इसमें पोषक तत्वों की कमी होती है और मिट्टी की अपेक्षाकृत पतली परत होती है। यानी कि जो आपके बोरियल वन है, यहाँ पर यहाँ की जो मिट्टी होती है उसमें अम्लीय होती है, पोषक तत्वों की कमी होती है और इस मिट्टी में अपेक्षाकृत पतली परत होती है। यहाँ के प्राणी जात और वनस्पति जात की बात करें तो यहाँ पर सदाबहार कौड़दारी वन जैसे कि पाइन और फर, स्प्रूस आदि के पेड़ यहाँ पर पाए जाते हैं। इसके अलावा यहाँ पर जो जीव जंतु हैं उनमें कठफोड़ा, चील, भालू, हिरण, खरगोश, भेड़िए, चमगादड़ आदि यहाँ पर मुख्य प्राणी पाए जाते हैं। इसके बाद बात करते हैं मरुस्थलों की। तो देखिए मरुस्थलों में भी यहाँ पर चार प्रकार के मरुस्थल हैं, गर्म और उष्ण मरुस्थल, अर्धशुष्क मरुस्थल, तटीय मरुस्थल और शीत मरुस्थल। जैसे कि यहाँ पे बताया गर्म और उष्ण मरुस्थल में जो आपका सहारा है, सहारा जो आप जानते हैं उत्तरी अफ्रीका में पड़ता है सहारा मरुस्थल, कालाहारी जो है दक्षिण अफ्रीका में पड़ता है, तो सहारा मरुस्थल है, कालाहारी मरुस्थल है, रूबल खाली मरुस्थल है। तो ये सब क्या है, उष्ण और गर्म और उष्ण मरुस्थल हैं। यहाँ पे बताया गया है यहाँ पे तापमान लगभग कितना रहता है, तापमान 20 से लेकर 45 डिग्री सेल्सियस है ना, या फिर 21 से लेकर 38 डिग्री सेल्सियस, 15 से लेकर 35 डिग्री सेल्सियस, इसके करीब में यहाँ पे तापमान पाया जाता है। यहाँ बताया गया कि यहाँ की मिट्टी कैसी होती है, पोषक तत्वों से भरपूर और जैव पदार्थों का बहुत कम या फिर ना होना, यानी पोषक तत्वों से मिट्टी बहुत ज्यादा होते हैं, हालांकि जैव पदार्थ यानी ह्यूमस वगैरह की यहाँ पर कमी होती है या फिर ना के बराबर होता है। यहाँ पे बताया गया है एक से लेकर तीन का मतलब क्या है कि गर्म शुष्क मरुस्थल, अर्ध शुष्क मरुस्थल और जो तटीय मरुस्थल है, इन तीनों में यहाँ बताया गया है यहाँ पे न्यून वनस्पति होती है। कुछ बड़े स्तनधारी कीट पतंगे रेंगने वाले जीवधारी यहाँ पे पाए जाते हैं। अब देखिए दूसरे नंबर पर है आपका अर्ध शुष्क मरुस्थल। तो गर्म मरुस्थल के गौण क्षेत्र जैसे अटकामा मरुस्थल है तो ये इसमें शामिल है, है ना। तो इसका हमने पहले खबर कर दिया यहाँ की प्राणी जात के बारे में, वनस्पति जात के बारे में। इसके अलावा जो टुंड्रा जलवायु प्रदेश है ये तटीय मरुस्थल में आ जाते हैं, है ना। यहाँ पे वर्षा जो है ए से डी फिफ्टी मिलीमीटर से भी कम होती है, बहुत कम वर्षा होती है। जो आपका शीत मरुस्थल है, जो ठंडे वाले मरुस्थल है, जैसे लद्दाख का, लेह लद्दाख का जो मरुस्थल है वो शीत मरुस्थल का उदाहरण है। देखिए यहाँ पर चौथे नंबर का उदाहरण यहाँ पर नहीं दिया गया है, आप जान लीजिए जो लद्दाख वाला मरुस्थल, लेह लद्दाख का जो मरुस्थल है वो शीत मरुस्थल का उदाहरण है। तो शीत मरुस्थल में जो प्राणी जात पाए जाते हैं उनमें खरगोश, चूहे, हिरण और पृथ्वी पर रहने वाली गिलहरियां यहाँ पे पाई जाती हैं। घास भूमियों की बात करते हैं, घास भूमि बायोम की बात करते हैं तो इसमें भी दो प्रकार की घास भूमि आ जाती हैं। उष्णकटिबंधीय घास भूमि वाले प्रदेश आ जाते हैं और शीतोष्णकटिबंधीय घास भूमियां इसमें आ जाती हैं। देखिए उष्णकटिबंधीय घास भूमियां अफ्रीका के विशाल क्षेत्रों में, ऑस्ट्रेलिया में, दक्षिण अमेरिका में वो भारत में पाई जाती हैं। यहाँ पे बताया गया है गर्म उष्ण जलवायु होती है, वर्षा 500 से लेकर 1250 मिलीमीटर यहाँ पर होती है, यानी कि लगभग 50 सेंटीमीटर से लेकर 125 सेंटीमीटर के करीब यहाँ पर वर्षा होती है। जबकि आपके शीतोष्णकटिबंधीय जो घास भूमियाँ, स्टेपी घास भूमियाँ हैं, ये यूरेशिया में, यूरेशिया के कुछ भागों में, उत्तर अमेरिका में पाई जाती हैं। और यहाँ पर बताया गया यहाँ पर वर्षा कितनी होती है, 500 से लेकर 900 मिलीमीटर के बीच में होती है। इन दोनों घास भूमियों की खास में खास बात यह यहाँ की मिट्टी की बात बताई गई है कि यहाँ पर संरंधित मृदा होती है, ये मिट्टी जो होती है भुरभुरी होती है, संरंधित मृदा होती है और साथ ही यहाँ पर ह्यूमस की पतली परत होती है।
यहाँ पर जो पेड़ पौधे और जीवधारी जो पाए जाते हैं उनके बारे में बताया गया कि यहाँ पर घास स्थल पाए जाते हैं। घास, पेड़ और लंबी झाड़ियों की उपस्थिति होती है, अनुपस्थिति होती है यहाँ पर, यानी यहाँ पर घास, पेड़ और जो लंबी लंबी झाड़ियाँ उनकी अनुपस्थिति यहाँ पर होती है। इसके अलावा यहाँ पर जानवरों में जेबरा, जिराफ, भैंस, चीता, लकड़बग्घा, हाथी, चूहे, सांप और अन्य कीड़े आदि यहाँ पे पाए जाते हैं। घास में कहीं कहीं पर वृक्ष जैसे ओक और मुलायम वृक्ष यहाँ पर देखने को मिलते हैं, यानी जो आपके घास मरुस्थल हैं उनमें यदा कदा आपको कहीं कहीं पर आपको जो है पेड़ पौधे भी, वृक्ष भी देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे बताया गया कहीं कहीं भी लकड़ी के वृक्ष जैसे बिलो आदि देखने को मिलते हैं। इसके अलावा यहाँ पर प्राणी जात में गजेल, जेबरा, गेंडे, जंगली घोड़े, शेर, तरह तरह के पक्षी, कीड़े, सांप आदि जीव जंतु देखने को मिलते हैं। अब आपका जलीय बायोम है। जलीय बायोम में दो प्रकार के हैं, ताजे जल के बायोम और समुद्री जल के बायोम। तो ताजे जल के बायोम में झीलें, नदियां, सरिताएं और अन्य आर्द्रभूमि आ जाती हैं, जबकि समुद्री जल के बायोम में महासागर, प्रबाल, भित्ति, लैगून और ज्वारनदमुख आ जाते हैं। यहाँ पे बताया गया है कि यहाँ पे जलवायु संबंधी विशेषताएं क्या है कि यहाँ पर एक से लेकर दो डिग्री सेल्सियस तापमान है। तापमान में विविधता, वायुदाब और आर्द्रता अधिक होती है, यानी यहाँ पर तापमान में विविधता पाई जाती है। यहाँ पे वायुदाब और आर्द्रता यहाँ पर अधिक देखने को मिलती है। पहले ताजे जल के यहाँ पे ताजे जल वाला जो बायोम है उसमें बताया गया यहाँ पे जल दलदली प्रदेश पाए जाते हैं। यहाँ पर सेकंड वाला जो समुद्री जल के जो बायोम है उनमें समुद्री दलदल पाए जाते हैं। यहाँ पर वनस्पति या प्राणीजात के बारे में बताया गया है कि शैवाल और अन्य जलीय और समुद्री पादप समुदाय वाले साथ ही पानी में रहने वाले जो जीव जंतु हैं वो भी पाए जाते हैं। अब है यहाँ पर पर्वतीय बायोम। देखिए पर्वतीय बायोम में जैसा कि आप लोग जानते हैं, जैसे जैसे पर्वत की ऊंचाई पर आप बढ़ते जाते हैं वैसे वैसे तापमान में अंतर आता जाता है। तो तापमान में अंतर आने की वजह से जो वनस्पतियां हैं, जो प्राणी जात हैं, उसमें भी विविधता देखने को मिलती है। तो ऊंचे पर्वतीय श्रेणियों के ढाल जैसे कि हिमालय, एंडीज, रॉकी पर्वत क्षेत्र, ये इसमें आ जाते हैं। तापमान और वर्षा में भिन्नता अक्षांशों पर आधारित होती है। जैसे जैसे आप ऊपर बढ़ते जाते हैं तापमान और वर्षा में भिन्नता आती जाती है। ढाल बताया गया है मिट्टियां कैसी हैं, रेगुलर से ढके हुए हैं। ये ढाल का मतलब क्या है, यहाँ की भी जो मिट्टी होती है बहुत पतली होती है, क्योंकि यहाँ पर मिट्टी का निक्षेपण नहीं हो पाता है। जो पर्वतीय प्रदेश है वहाँ पर मिट्टी का निक्षेपण नहीं हो पाता है, यहाँ की मिट्टी बहुत ज़्यादा पतली होती है। तो यहाँ पर अगर इनके गिरिपादों से स्टार्ट करें, यानी कि जो पहाड़ों के गिरिपाद हैं यहाँ से स्टार्ट करें ऊपर तक जाएं, तो पर्णपाती से लेकर टुंडा प्रकार की जो वनस्पति है ये इनमें ऊंचाई के आधार पर भिन्नता पाई जाती है। आगे यहाँ पर जैव भू रासायनिक चक्र के बारे में बताया गया है। देखिए हमारे पृथ्वी पर सूर्य जो है ये ऊर्जा का मूल स्रोत है और यही सौर्यिक ऊर्जा जैवमंडल में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा जीवन की प्रक्रिया को आरंभ करती है। देखिए सूर्य के प्रकाश की अनुपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण अर्थात फोटोसिंथेसिस पॉसिबल नहीं है, यानी जब सूर्य का प्रकाश मिलेगा तभी फोटोसिंथेसिस या प्रकाश संश्लेषण होगा और प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में पौधे अपना भोजन बनाते हैं, साथ ही साथ ऑक्सीजन गैस को भी निर्मुक्त करते हैं। प्रकाश संश्लेषण के दौरान कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीजन और कार्बनिक यौगिकों में परिवर्तित हो जाती है। धरती पर पहुंचने वाले सूर्यताप का एक बहुत छोटा भाग यानी केवल दशमलव एक प्रतिशत भाग ही फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया में काम आता है और इसका भी आधे से अधिक भाग जो है पौधे की श्वसन और विसर्जन क्रिया में और शेष भाग जो है अस्थायी रूप से पौधे के अन्य भागों में संचित हो जाता है।
देखिए, पृथ्वी पर जीवन जो है ये विविध प्रकार के जीवित जीवों के रूप में पाया जाता है और जीवधारी जो है ये बहुलता और विविधता में ही जिंदा रह सकते हैं। बहुलता का मतलब क्या है कि जब इनके जो भोजन के सोर्सेस हैं उनमें बहुलता पाई जाएगी, इसके अलावा विविधता भी होनी चाहिए। जैसे मान लीजिए किसी घास के मैदान में केवल हिरन ही हिरन हो तो क्या होगा, तो केवल हिरन ही हिरन होंगे तो एक समय के बाद वो पूरी घास को खा के खत्म कर देंगे। तो इस वजह से वहां पर क्या है, वहां पर अन्य प्रकार के जीव जंतु भी होने चाहिए जिससे कि प्रतिस्पर्धा बनी रहे। जैसे कि हिरणों के ऊपर वहां पर कोई मांसाहारी जंतु है तो मांसाहारी क्या करेगा, समय समय पर हिरणों को खाकर उनकी संख्या कम करता रहेगा, जिससे क्या होगा, एक बैलेंस बना रहेगा। तो यहाँ पर इसी वजह से बताया गया कि जीवधारी बहुलता और विविधता में ही जिंदा रह सकते हैं। इसमें विद्युत प्रवाह, जैसे विद्युत प्रवाह में कौन कौन से हैं, ऊर्जा का प्रवाह है, जल और पोषक तत्वों की उपस्थिति, ये सब सम्मिलित है। यानी कि यहाँ पर प्रवाह होना चाहिए, इसमें ऊर्जा का प्रवाह होना चाहिए, जल और पोषक तत्वों की उपस्थिति होनी चाहिए, तो इस वजह से ये जीवधारी जिंदा रह पाते हैं। देखिए, ये सब जो विद्युत प्रवाह है, जैसे कि ऊर्जा, जल और पोषक तत्वों की उपस्थिति, इनकी जो उपलब्धता है ये संसार के विभिन्न भागों में भिन्न भिन्न है। इसके अलावा मौसमों के अनुसार भी, जैसे कि आपने देखा होगा विभिन्न ऋतुओं के अनुसार भी इनकी जो उपलब्धता है उनमें अंतर आता जाता है। जैवमंडल में जीवधारी और पर्यावरण के बीच रासायनिक तत्वों के चक्रीय प्रवाह को जैव भूरासायनिक चक्र कहा जाता है। देखिए, जैवमंडल में जो जीवधारी हैं और इनके बीच का जो पर्यावरण है, इनके बीच में जो रासायनिक तत्व हैं, इनके चक्रीय प्रवाह को जैव भूरासायनिक चक्र कहते हैं। और रासायनिक तत्वों का ये संतुलन जो है पौधे और प्राणियों के ऊतकों से होने वाली चक्रीय प्रवाह के द्वारा बना रहता है। ऊतक क्या है? देखिए, ऊतक जो है कोशिकाओं का समूह होता है, तो कोशिकाओं के समूह के जरिए हमारा शरीर बना होता है, तो उन्हें ऊतक कहा जाता है। कोशिकाओं के समूह को ऊतक कहा जाता है। ऊतक जो है जीव जंतुओं में भी होते हैं और पौधों में भी पाए जाते हैं। तो रासायनिक तत्वों का जो संतुलन है ये पौधे और प्राणी ऊतकों से होने वाले चक्रीय प्रवाह के द्वारा बना रहता है। यह चक्र जो है जीवों के द्वारा रासायनिक तत्वों के अवशोषण से आरंभ होता है। यानी जो आपका जैव रासायनिक चक्र है कैसे प्रारंभ होता है, जीवों के द्वारा जो रासायनिक तत्व है उनके अवशोषण से आरंभ होता है और बाद में जब उनकी मृत्यु हो जाती है तो उनके विघटन से, जैसे अपघटन उनका जो होता है तो और उनके वायु, जल और मिट्टी में विघटन से पुनः आरंभ होता है। ये चक्र जो है मुख्यतः सौर ताप से संचालित होते हैं। देखिए, जैव भूरासायनिक चक्र भी दो प्रकार के होते हैं, इसमें एक गैसीय चक्र है, दूसरा तलछटी चक्र है। गैसीय चक्र की बात करें तो गैसीय चक्र में पदार्थ का मुख्य भंडार या स्रोत वायुमंडल और महासागर है, जबकि तलछटी चक्र में इसके जो प्रमुख भंडार हैं वो पृथ्वी की भूपर्पटी में पाई जाने वाली मिट्टी है, तलछट है और अन्य चट्टानें हैं। जैव भूरासायनिक चक्र में ही जल चक्र भी आ जाता है। देखिए, जैसा कि आप लोग पढ़ चुके हैं कि सभी जो जीवधारी हैं ये वायुमंडल और स्थलमंडल में जल का एक चक्र बनाए रखते हैं जो तरल, गैस और ठोस अवस्था में है, इसे ही जलीय चक्र कहा जाता है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, सूर्य के ताप की उपस्थिति में जो महासागर इत्यादि हैं वहां से क्या होता है, जल का बाष्पीकरण होता है, तो जल जो है गैसीय अवस्था में परिवर्तित हो जाता है। जब ये जलवाष्प है ऊपर वायुमंडल में जाती है तो ठंडी होती जाती है, ठंडी होने पर पुनः संघनन की प्रक्रिया होती है, संघनन की प्रक्रिया के जरिए जो जलवाष्प है ये फिर से द्रव में परिवर्तित हो जाती है। तो जब जल की बूंदें भारी हो जाती हैं तो वर्षा के रूप में गिरने लगती हैं, तो वर्षा के रूप में ये हमें धरातल पर प्राप्त हो जाता है। तो यहाँ पर एक जल चक्र चलता रहता है और जल जो है हमारे पृथ्वी पर तीनों अवस्थाओं में तरल, गैस और ठोस अवस्था में ये पाया जाता है।
इसके बाद है कार्बन चक्र। देखिए, सभी जीवधारियों में कार्बन पाया जाता है जो कि कार्बनिक यौगिक का मूल तत्व है। जैवमंडल में असंख्य कार्बन यौगिक के रूप में जीवों में विद्यमान है, यानी कि जैवमंडल में जो कार्बन है वो यौगिक के रूप में जीवों में पाया जाता है। कार्बन चक्र कार्बन डाइऑक्साइड का परिवर्तित रूप है, यानी कार्बन चक्र वास्तव में जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस है उसका ही परिवर्तित रूप है। और यह परिवर्तन जो है पौधों में प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड के यौगिकीकरण के द्वारा आरंभ होता है। यानी कि जो आप कार्बन चक्र में देख रहे हैं कि पर, जो आप देख रहे हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड का परिवर्तित रूप कार्बन चक्र है, तो ये कार्बन चक्र आता कहां से है? तो ये बताया गया कि परिवर्तन जो है पौधों में जो फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया होती है उसके द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड का यौगिकीकरण होता है, तो वहां से यह चक्र आरंभ होता है। इस प्रक्रिया से कार्बोहाइड्रेट और ग्लूकोज बनता है, जो कार्बनिक यौगिक जैसे कि स्टार्च, सेलुलोज, सुक्रोज इनके रूप में पौधों में संचित हो जाता है। और इस प्रक्रिया के दौरान विघटन से पौधों के पत्तों और जड़ों के द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड गैस मुक्त होती है। शेष जो कार्बोहाइड्रेट्स हैं वो पौधों की जैविक क्रियाओं में प्रयुक्त नहीं होते हैं और ये पौधों के ऊतकों में, यानी कि जो कोशिकाओं का समूह है उसमें ये संचित हो जाते हैं। देखिए, शाकाहारी जीव जंतु जो होते हैं वो पौधों पर ही निर्भर होते हैं। तो शाकाहारी पौधों से उपभोग किए गए कार्बोहाइड्रेट को कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित करते हैं। देखिए, शाकाहारी जंतु जब पेड़ पौधों को खाते हैं तो पेड़ पौधों में उपस्थित कार्बोहाइड्रेट को वो ग्रहण करते हैं और बाद में उसको कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित करते हैं और श्वसन क्रिया के द्वारा इसको वायुमंडल में छोड़ते हैं। इनमें शेष जो कार्बोहाइड्रेट है उसका जंतुओं के मरने पर सूक्ष्म जीव अपघटन करते हैं, यानी कि जो बाद बाकी जो कार्बोहाइड्रेट बचता है तो जब जीव जंतु मर जाते हैं तो जो आपके अपघटक हैं सूक्ष्म जीव है उसका अपघटन करते हैं। सूक्ष्म जीवाणुओं द्वारा कार्बोहाइड्रेट्स ऑक्सीजन प्रक्रिया द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित होकर पुनः वायुमंडल में आ जाती है। देखिए, अब यहाँ पर कार्बन चक्र को समझाया गया है। जैसे यहाँ पर दिखाया गया है जंतु, जंतु जो है जंतु श्वसन कर रहे हैं और ये वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण कर रहे हैं। बाद में इनकी मृत्यु हो जाती है, मृत अवशेष, तो उनका अपघटन हो जाता है, है ना। अपघटन से फिर से वही प्रक्रिया स्टार्ट हो जाती है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर दो प्रक्रियाएं बनती हैं, यानी अपघटन से यहाँ पर आप देख पा रहे हैं अपघटन जब होता है तो अपघटन से इनके जो कार्बनिक पदार्थ होते हैं वो मिट्टी में मिल जाते हैं। तो मिट्टी मिलने पर क्या होता है, मृदा को पोषक तत्व प्रदान होते हैं, तो मृदा शोषण होता है। मृदा शोषण से यहाँ पर क्या है, मिट्टी में भी जो वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड है वो आ जाता है। फिर आगे फिर यहाँ पे बताया गया कि जो पादप वगैरह है, पादपों की जड़ें वगैरह वो भी श्वसन करती हैं, पादपों में श्वसन होता है, तो पादपों में श्वसन से भी यहाँ पर क्या होता है, जो मिट्टी वगैरह है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड संचित हो जाता है। फिर पादपों के द्वारा स्वांगीकरण होता है, यानी वायुमंडल से जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसको पादप जो है प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के द्वारा अपने अंदर कार्बोहाइड्रेट के रूप में रख लेते हैं और बाद में जब इसे जंतु खाते हैं तो जंतु जब इसे खाते हैं तो जंतु खाने के बाद क्या होता है, जंतु इसे मूल श्वसन के रूप में बाहर निकालते हैं। जैसा कि हमने देखा है कि शाकाहारी पौधों से उपभोग किए गए कार्बोहाइड्रेट को कार्बन डाइऑक्साइड में परिवर्तित करते हैं और श्वसन की क्रिया के द्वारा इसको वायुमंडल में छोड़ते हैं।
इसके अलावा सेकंड है आपका ऑक्सीजन चक्र। देखिए, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया का एक सह परिणाम बाय प्रोडक्ट ऑक्सीजन है। जैसा कि आप लोग जानते हैं, ऑक्सीजन जो है ये प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के दौरान बनती है और यह कार्बोहाइड्रेट के ऑक्सीकरण में सम्मिलित है, जिससे कि ऊर्जा, कार्बन डाइऑक्साइड और जल विमुक्त होते हैं। यह नाइट्रोजन के साथ मिलकर नाइट्रेट बनाती है और बहुत से अन्य खनिजों और तत्वों से मिलकर कई तरह के ऑक्साइड बनाती है, जैसे कि आयरन ऑक्साइड, एल्यूमिनियम ऑक्साइड, ये सब बनाती है। सूर्य प्रकाश में प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया के दौरान जल अणुओं के विघटन से ऑक्सीजन उत्पन्न होती है। यानी सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में जब फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया होती है उसके दौरान जो आपके जल के अणु हैं इनके विघटन से ऑक्सीजन उत्पन्न होती है और पौधों की बाष्पोत्सर्जन प्रक्रिया के दौरान भी यह वायुमंडल में पहुंचती है और पौधे जो बाष्पोत्सर्जन करते हैं उसके दौरान भी जो ऑक्सीजन है ये वायुमंडल में पहुंचती है। देखिए, यहाँ पर ऑक्सीजन साइकिल के बारे में यहाँ बताया गया है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं यहाँ पर जो फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया है उसके दौरान जो ऑक्सीजन है वो निर्मुक्त हो रही है। इसके बाद है अब आपका नाइट्रोजन चक्र। जैसा कि आप लोग पढ़ चुके हैं कि नाइट्रोजन जो है वायुमंडलीय गैसों का अठहत्तर प्रतिशत भाग है और विभिन्न प्रकार के कार्बनिक यौगिक जैसे कि amino acid, nucleic acid, vitamin और वर्णक, वर्णक का मतलब पिगमेंट जिनसे पौधों में कलर वगैरह आता है, तो इन सब में एक महत्वपूर्ण घटक नाइट्रोजन है। देखिए, वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में नाइट्रोजन होने के बावजूद भी पेड़ पौधे और जीव जंतु इसको प्रत्यक्ष रूप में ग्रहण नहीं कर पाते हैं। केवल कुछ विशिष्ट प्रकार के जीव हैं, जैसे कि कुछ मृदा में रहने वाले जीवाणु हैं, ब्लू ग्रीन एल्गी हैं, यही प्रत्यक्ष गैसीय रूप में इसको ग्रहण करने में सक्षम है। सामान्यतः नाइट्रोजन जो है ये यौगिकीकरण की प्रक्रिया के द्वारा प्रयोग में लाई जाती है। नाइट्रोजन का जो लगभग नब्बे फीसद भाग है ये जैविक है। ध्यान देना, नाइट्रोजन का लगभग नब्बे फीसद भाग जो है जैविक रूप में है, अर्थात इसको जीव ही ग्रहण कर सकते हैं। स्वतंत्र नाइट्रोजन का प्रमुख स्रोत मिट्टी के सूक्ष्म जीवाणुओं की क्रिया और संबंधित पौधों की जड़ें और रंध्र वाली मिट्टी है, जहां से यह वायुमंडल में पहुंचती है। देखिए, जो आपके सूक्ष्म जीवाणु हैं जिनमें क्लोस्ट्रीडियम, एजोटोबैक्टर, राइजोबियम है, ये क्या करते हैं, जो वायुमंडलीय नाइट्रोजन है उसका स्थिरीकरण करते हैं। इसके अलावा वायुमंडल में भी बिजली चमकने और अंतरिक्ष विकिरण से नाइट्रोजन का यौगिकीकरण होता है। वायुमंडलीय नाइट्रोजन के इस तरह यौगिक के रूप में उपलब्ध होने पर हरे पौधों में इसका स्वांगीकरण होता है, यानी हरे पौधे इसको एब्जॉर्ब करते हैं। शाकाहारी जंतुओं के द्वारा हरे पौधों के खाने पर नाइट्रोजन का जो कुछ भाग है ये उनमें चला जाता है। फिर मृत पौधों और जानवरों के नाइट्रोजनी अपशिष्ट मिट्टी में उपस्थित बैक्टीरिया द्वारा नाइट्राइट में परिवर्तित हो जाते हैं। देखिए, कहने का मतलब यह है कि जो मरे हुए पौधे हैं, जो जानवर हैं, इनके जो नाइट्रोजनी अपशिष्ट होते हैं, इनको मिट्टी में उपस्थित जो बैक्टीरिया हैं वो इन्हें नाइट्राइट में परिवर्तित कर देते हैं। कुछ जीवाणु जैसे कि स्ट्रेप्टोमाइसीज, नोकार्डिया आदि, ये नाइट्राइट को पुनः नाइट्रेट में परिवर्तित करने में सक्षम होते हैं और पुनः हरे पौधों द्वारा नाइट्रोजन यौगिकरण यहाँ पर हो जाता है।
कुछ अन्य प्रकार के जो जीवाणु हैं इन नाइट्रेट को पुनः स्वतंत्र नाइट्रोजन में परिवर्तित करने में सक्षम होते हैं और इस प्रक्रिया को डीनाइट्रीकरण कहा जाता है। यानी कुछ ऐसे जीवाणु भी हैं जो कि धरातल में मिट्टी में मौजूद जो नाइट्रेट है, पेड़ पौधों में मौजूद जो नाइट्रेट है, इसको पुनः स्वतंत्र रूप से नाइट्रोजन में परिवर्तित करने में सक्षम होते हैं, तो इस प्रक्रिया को डीनाइट्रीकरण कहा जाता है। अब देखिए यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे वायुमंडलीय नाइट्रोजन है, इसका वायुमंडलीय यौगिकरण हो रहा है, यहाँ पे नाइट्रेट के यौगिक बन रहे हैं, यहाँ पर एक तो जैव यौगिकरण हो रहा है और दूसरा औद्योगिक रूप से यौगिकरण हो रहा है। अब देखिए नाइट्राइट के जो यौगिक हैं, इनकी जो डीनाइट्रीकरण की जो प्रक्रिया है, इसके द्वारा क्या होता है, नाइट्राइट जो है स्वतंत्र नाइट्रोजन में परिवर्तित हो जाती है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं स्वतंत्र नाइट्रोजन में ये परिवर्तित हो रही है। अब देखिए इसके अलावा यहाँ पर अन्य खनिज चक्र भी यहाँ पर बताए गए हैं। देखिए जीवधारियों के लिए जो आवश्यक खनिज पदार्थ हैं ये प्राथमिक तौर पर अकार्बनिक रूप में मिलते हैं, जैसे कि फास्फोरस, सल्फर, कैल्शियम और पोटेशियम। प्राय ये जो खनिज पदार्थ हैं ये घुलनशील लवणों के रूप में मिट्टी में या फिर झील में या फिर नदियों में या फिर समुद्री जल में ये पाए जाते हैं। जब घुलनशील लवण जल चक्र में सम्मिलित हो जाते हैं तब ये अपक्षय की प्रक्रिया के द्वारा पृथ्वी की पर्पटी पर और फिर बाद में ये समुद्र तक पहुंच जाते हैं। अन्य लवण जो है तलछट के रूप में धरातल पर पहुंचते हैं और फिर ये अपक्षय की प्रक्रिया में ये शामिल हो जाते हैं। देखिए सभी जो जीवधारी हैं वो अपने पर्यावरण में जो घुली हुई अवस्था में उपस्थित खनिज लवण हैं उनका जो है इस्तेमाल करते हैं और उन्हीं से अपने खनिजों की आवश्यकता की पूर्ति करते हैं। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यह कि सभी जो जीवधारी हैं ये पर्यावरण में घुलनशील अवस्था में जो खनिज लवण हैं उनसे ही अपनी खनिजों की आवश्यकता पूरी करते हैं। कुछ अन्य जंतु ही हैं तो कुछ अन्य जंतु जो है पौधे और प्राणियों के भक्षण से इन खनिजों को प्राप्त करते हैं। अब लास्ट में है अब आपका पारिस्थितिकी संतुलन यानी इकोलॉजिकल बैलेंस। देखिए यहाँ पर बताया गया है कि किसी पारितंत्र या आवास में जीवों के समुदाय में परस्पर गतिक साम्यता की अवस्था जो है यही पारिस्थितिकी संतुलन है। गतिक साम्यता मतलब क्या है कि कुछ जीव वहां पर जन्म लेते हैं, कुछ का मृत्यु होती है, तो वहां पर एक गतिक साम्यता रहनी चाहिए। ऐसा ना हो कि वहां पर केवल एक प्रकार की प्रजाति है, तो अगर एक प्रकार की प्रजाति होगी तो क्या होगा, वो अपने आसपास की जो भी वनस्पति प्रजाति है उसको खाकर समाप्त कर देगी। तो ऐसे करके किसी पारितंत्र में एक गतिक साम्यता होनी चाहिए, विविधता होनी चाहिए। यह तभी संभव है जब जीवधारियों की विविधता अपेक्षाकृत स्थायी रहे। यानी किसी पारितंत्र में जब, जब तक जीवधारियों की विविधता नहीं होगी तब तक वहां पर गतिक साम्यता भी नहीं होगी। जीवधारियों की विविधता में परिवर्तन प्राकृतिक अनुक्रमण के द्वारा ही होता है। यानी कि जो जीवधारियों की जो विविधता है, जैसे कि आपने देखा होगा कि 100 साल में या 200 साल में या हजारों सालों में लगातार परिवर्तन जब होता रहता है तो इससे क्या होता है, उससे जीवधारियों की विविधता में परिवर्तन आता है, तो इसे जो है प्राकृतिक अनुक्रमण कहा जाता है। पारितंत्र में संतुलन निश्चित प्रजातियों में प्रतिस्पर्धा और आपसी सहयोग से होता है। देखिए जो आपका पारितंत्र है उसमें संतुलन कैसे रहता है, कुछ निश्चित प्रजातियों के बीच में प्रतिस्पर्धा होती है, आपसी सहयोग होता है, तो ऐसे करके वहां पर संतुलन बना रहता है। इसके अलावा संतुलन इस बात पर भी निर्भर करता है कि कुछ प्रजातियां अपने भोजन और जीवित रहने के लिए दूसरी प्रजातियों पर निर्भर करती हैं। जैसे कि जो मांसाहारी जीव जंतु हैं वो क्या करते हैं, वो शाकाहारी जीव जंतुओं का भक्षण करते हैं, तो इससे भी जो प्रजातियों का संतुलन है वो बना रहता है।
यहाँ पे उदाहरण दिया गया है, उदाहरण के लिए विशाल घास के मैदानों में जो शाकाहारी जंतु हैं जैसे कि हिरण, जेबरा, भैंस आदि, ये अत्यधिक संख्या में होते हैं। वहीं दूसरी तरफ मांसाहारी यानी बाघ, शेर आदि ये अधिक नहीं होते, इनकी संख्या बहुत कम होती है और ये शाकाहारियों का शिकार करते हैं, शाकाहारियों के शिकार पर निर्भर होते हैं। तो इनके शिकार करने की वजह से जो शाकाहारी जीव जंतु हैं उनकी संख्या नियंत्रित होती रहती है। इसके अलावा कुछ चीजें और बताई गई हैं कि पौधों के पारिस्थितिक संतुलन में बदलाव। कहने का मतलब यह है कि कई बार हम क्या करते हैं, कई बार जो मानवीय गतिविधियां होती हैं, हमारे जो क्रियाकलाप होते हैं, वो पौधों के पारिस्थितिक संतुलन में बदलाव ले आते हैं। जैसे हमारे द्वारा की जाने वाली जो जो आपकी कृषि कार्य हैं या फिर अन्य प्रकार की जो गतिविधियां हैं वो पौधों की प्रजातियों में बदलाव लाती हैं। तो उससे क्या होता है, व्यवधान उत्पन्न होता है। तो व्यवधान उत्पन्न करने से जो प्रजातियों का वितरण है उसमें भी प्रभाव देखने को मिलता है। तो यहाँ पर वही चीज बताई गई है कि पौधों के पारिस्थितिक संतुलन में बदलाव, वनों की प्रारंभिक प्रजातियों में कोई व्यवधान उत्पन्न करने से प्रजातियों के वितरण में बदलाव आता है। जैसे कि स्थानांतरित कृषि में वनों को साफ करना। देखिए स्थानांतरित कृषि में जब वनों को साफ कर देंगे तो हम क्या करेंगे, वहां पर कोई एक प्रकार की फसल ही उगाएंगे। तो उससे क्या होगा कि वहां पर जो प्रारंभिक प्रजातियां हैं उनमें व्यवधान उत्पन्न हो रहा है। तो ऐसे करके वहां पर रहने वाले जो जीव जंतु हैं या वहां पर पाए जाने वाले पेड़ पौधे हैं उनके वितरण में भी बदलाव देखने को मिलता है। इसके अलावा यह परिवर्तन जो है प्रतिस्पर्धा के कारण है। जहां पर द्वितीय वन प्रजातियां जैसे कि घास, बांस और चीड़ आदि के वृक्ष जो हैं ये प्रारंभिक प्रजातियों के स्थान पर उगते हैं और प्रारंभिक वनों की संरचना को बदल देते हैं और यही अनुक्रमण कहलाता है। यानी कि अनुक्रमण का मतलब क्या है कि जब आपकी प्रजाति में विविधता आए, परिवर्तन होने लगे, तो ये क्या है, अनुक्रमण कहलाता है। आपने देखा होगा कई बार जो बाहर के विदेशी प्रजाति के जो पौधे होते हैं किसी स्थान पर जब पहुंचते हैं तो वहां की जो स्थानीय जो पेड़ पौधे होते हैं या स्थानीय जो जैव विविधता है या पादप विविधता है उसको समाप्त कर देते हैं और वो अपना प्रभुत्व जमा लेते हैं। तो यहाँ पर वही चीज बताई गई है कि यह परिवर्तन प्रतिस्पर्धा की वजह से है। जहां पर जो द्वितीय वन प्रजातियां हैं जैसे कि घास, बांस और चीड़ आदि के जो वृक्ष हैं ये प्रारंभिक प्रजातियों के स्थान पर उगते हैं और प्रारंभिक वनों की संरचना को ये बदल देते हैं। तो जब प्रारंभिक वनों की संरचना बदल जाएगी तो यह प्रक्रिया अनुक्रमण कहलाती है। इसके अलावा पारिस्थितिकी जो असंतुलन है इसके कई अन्य कारण भी हैं। एक तो नई प्रजातियों का आगमन है, प्राकृतिक विपदाएं हैं और मानव जनित कारक भी है। जैसा कि आप लोग जानते हैं जो आपका औद्योगिक मानव है इसने अपने उद्देश्यों की पूर्ति के लिए जो हमारे आसपास का पारितंत्र है उसको बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाया है। इसके अलावा जो प्राकृतिक संसाधनों पर जनसंख्या का जो दबाव बढ़ रहा है इससे भी हमारा जो पारिस्थितिकी तंत्र है ये बहुत ज्यादा प्रभावित हुआ है। और पर्यावरण असंतुलन से ही प्राकृतिक आपदाएं आती हैं जैसे कि बाढ़, भूकंप, बीमारियां और कई जलवायु संबंधी परिवर्तन इसी से होते हैं। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो आज के लिए इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।